जय हिंद दोस्तों, welcome back to my YouTube channel official J and K U T. तो गाइज आज की वीडियो में आपके लिए कुछ न्यू अपडेट लेके आए हैं। तो गाइज जैसे कि आपको इंटरफेस दिख ही रहा होगा, जो office of the mission director National Health Mission की तरफ से Union Territory Ladakh के लिए कुछ रिक्रूटमेंट निकाली है गाइज, उसी के बारे में हम आपको बताएंगे यहाँ पे डिटेल में कि क्या पोस्ट निकाली हैं और साथ साथ पोस्टें कितनी होंगी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रखा है इन्होंने, क्वालिफिकेशन कितनी रखी है और साथ साथ जॉब लोकेशन क्या रहेगी गाइज आपकी। और मैं आपको बता दूं गाइज, जो भी ये अभी रिक्रूटमेंट निकली है एनएचएम की तरफ से, तो गाइज ये कंट्रेक्चुअल बेस पे है जो कि Union Territory Ladakh के लिए गाइज। हम डिटेल में आपको वीडियो में बताएंगे कि क्या इन्होंने कंडीशंस के क्या रखी हुई हैं, किस क्वालिफिकेशन के लिए। तो गाइज वीडियो हमारे साथ एंड तक बने रहें। अगर आप हमारे चैनल पर न्यूली आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे चैनल से सबसे पहले जो भी जॉब रिलेटेड अपडेट होता है सबसे पहले हमारे चैनल से दिया जाता है। और bell icon को प्रेस करना ना भूलें गाइज। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं गाइज। जैसे कि आपको पोस्ट के बारे में बता देते हैं, मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है नंबर वन, जो कि नंबर ऑफ पोस्ट कितनी फोर्टी नाइन है गाइज। इसमें आपको क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, एमबीबीएस डिग्री होनी चाहिए रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपके पास ज़रूरी होना चाहिए इंडियन मेडिकल काउंसिल के द्वारा जो मिलता है। एकेडमिक क्वालिफिकेशन के गाइज सत्तर पॉइंट्स होंगे, वाइवा वॉइस के तीस पॉइंट। लोकेशन की बात करें गाइज हम N S C U district hospital Kargil के दो पोस्ट हैं। नंबर टू पे four each under N P C D C S D H जो कि लेह एंड करगिल में आठ पोस्ट हैं। नंबर तीन पे four each for D H Leh and Kargil. और चौथे नंबर पे पेरिफेरल इंस्टीट्यूशन जो कि अट्ठाईस पोस्टें हैं। फिफ्थ नंबर पे D E I C R B S K जो कि लेह एंड करगिल दो पोस्टें हैं गाइज। और M O M M U Leh एक पोस्ट है गाइज। नेक्स्ट पोस्ट की बात करते हैं, पेडिट्रिशियन की बात करते हैं, जो कि तो तेरह जो कि थर्टीन पोस्टें निकल के आई हैं। एम बी बी एस डिग्री चाहिए गाइज रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, आपकी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट चाहिए पेडिट्रिशियन में जो कि इंडियन मेडिकल काउंसिल के द्वारा मिलती है गाइज। एकेडमिक क्वालिफिकेशन की बात की जाए, पीजी में अस्सी पॉइंट्स होंगे, वाइवा वॉइस में आपको बीस पॉइंट्स होंगे। जॉब की बात करें, लोकेशन की बात करें तो one each for S N C U जो कि डी एच लेह एंड करगिल की दो पोस्टें हैं। सेकंड की बात करें guys, one each D E I C R B S K जो कि लेह एंड करगिल की दो पोस्टें होंगी। थर्ड की बात करें, one each for district hospital Leh and Kargil दो की पो, दो पोस्टें होंगी गाइज। चौथा number one each at seven C H C S जो कि लेह एंड करगिल की पोस्ट होंगी। तीसरे नंबर पे बात करें हम गाइज, तीसरे नंबर की बात करें गाइज, गायनोलॉजिस्ट की पोस्ट है जो कि चौदह पोस्टें होंगी। क्वालिफिकेशन एमबीबीएस डिग्री मांगी है रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री मांगी है रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, और साथ साथ तीसरे नंबर पे मांगी है रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए गायनोलॉजिस्ट का जो कि इंडियन मेडिकल काउंसिल द्वारा आपको मिलता है गाइज। एकेडमिक क्वालिफिकेशन की बात की जाए, पीजी में अस्सी पॉइंट होंगे, वाइवा वाइस के ट्वेंटी पॉइंट्स होंगे। और लोकेशन की बात करें गाइज हम One each for D H Leh and Kargil जो कि दो पोस्टें होंगी। और सेकंड नंबर बात करें one each for C H C S Leh and Kargil सात पोस्टें होंगी। थर्ड नंबर पर twenty four into seven P H C S Leh and Kargil जो कि छः पोस्टें होंगी गाइज। और गाइज नंबर फोर पर बात करें एनेस्थेटिस्ट की पोस्ट है जो कि सात पोस्टें हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें एमबीबीएस डिग्री होनी चाहिए आपके पास और पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए आपके पास रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए आपका anaesthetist from Indian Medical Council द्वारा और एकेडमिक क्वालिफिकेशन पीजी अस्सी पॉइंट, वाइवा वाइस के आपके बीस पॉइंट होंगे गाइज। और आपके वन लोकेशन की बात करें तो one each for D H Leh and Kargil दो पोस्टें होंगी। सेकंड की बात करें one each for five functional C H C S Leh and Kargil जो कि पाँच पोस्टें होंगी गाइज आपकी यहाँ पे। देन नेक्स्ट बात करें गाइज एमडी फिजिशियन की जो कि दो पोस्टें हैं, एमबीबीएस डिग्री होनी चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए आपका consultant medicine from Indian Medical Council द्वारा और एकेडमिक क्वालिफिकेशन पीजी की बात करें अस्सी पॉइंट होते होने चाहिए आपके और वाइवा के आपके बीस पॉइंट। वन ईच फॉर ले और लोकेशन की बात करें one each for D H Leh and Kargil post. Then next pharmacist की बात करें हम पांच पोस्ट निकल के आई हैं, टेन प्लस टू मांगी जो कि रजिस्टर्ड फार्मेसी ट्रेनिंग कोर्स किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से होना चाहिए और अगर आपके पास और कोई हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वो भी आप इसमें अटैच कर सकते हैं। रिटन पॉइंट रिटन टेस्ट के आपके सौ पॉइंट होंगे गाइज। स्टेट ड्रग्स में लोकेशन की बात करें स्टेट ड्रग्स में वेयर हाउस जो कि तीन पोस्टें होंगी और state N T E P drugs जो कि वेयर हाउस में दो पोस्टें होंगी गाइज। तो ये थी कुछ वैकेंसी जो हमने आपको डिटेल में यहाँ पे अभी बताई आपको। तो बाकी और कोई अपडेट अगर इसके रिगार्डिंग चाहिए गाइज, ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot A dot N I C dot in, इस पर आपको पूरी नोटिफिकेशन मिल जाएगी, इसके बारे में डिटेल में आपको मिलेगा क्या और जो भी इसके रिगार्डिंग रहेगा गाइज। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो भी कैंडिडेट्स अगर इसमें इंटरेस्टेड और एलिजिबल हैं जल्द से जल्द अभी इसके डॉक्यूमेंट्स जिस भी पोस्ट के रिगार्डिंग हैं तो आप उनको mission director of N H M U T Ladakh और ईमेल कर सकते हैं आप इनको इस ईमेल पे, जो कि क्योंकि इसकी जो लास्ट डेट है, लास्ट एप्लीकेशन की जो लास्ट डेट है गाइज 29 जुलाई 2021 है, और देर ना करें। और मैं आपको डिस्क्रिप्शन की वेबसाइट भी दे दूंगा और साथ इनकी ईमेल भी दे दूंगा, आप इनको यहाँ पर जाके जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह है वो आप इनको सबमिट कर सकते हैं गाइस। यही अपडेट था जो कि office of the mission director National Health Mission की तरफ से कुछ वैकेंसीज आउट की गई जो कि Union Territory ऑफ लद्दाख के लिए कंट्रेक्चुअल बेस पे थी। तो गाइस वीडियो अगर अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। ऐसे ही जॉब रिलेटेड अपडेट्स के लिए हमारे official j&k ut Channel को सब्सक्राइब करें और bell icon को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।